रमजान का बरकत और नूर से भरा महीना अपने आदे समय पर पहुँच चुका है जिहां नमस्कार आदाव सस्रियकाल मैं अक्सा भी दंसारी और आप देख रहे हैं BCN News जिस तरह रमजान का महीना शुरू हो चुका है और 15 रोजे पूरे हो चुके है इसी तरह ये रोजे रखने का चलसिला चलते रहेगा जब तक पूरा रमजान का महीना खत्म ना होता है और दूसरा नए महीने का नया चान ना दिखे तो रमजान के इस बरकत वाले इस नूर वाले महीने में शहर की रौनक आप तक ना पहुचाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता तो आज हम आपको इस रिपोर्ट में दिखाने जा रहे हैं नापपु शहर के प्रसिद मोमनपुरा शेत्रक पे रमजान भर की लगी रौनक को तो इस रिपोर्ट में बने रहे हैं और देखते रहे हैं रमजान की रौनक अपने नापप शहर की रमजान में फलो की बात ना हो तो रौजे के इफ्तार अधूरी मानी जते हैं जी हां इनी फलो की रौनक रमजान भर रेती है यूकि इफ्तार में सबसे अच्छा इफ्तार का जो चीज होती है वो होते हैं फल तो आप मेरे ठीक पीछे मेरे आसपस देखी सकते हैं कि कई सारे फल है रोज शाम में हर एक रोजेदा जो है इन फलो को इफ्तार में खाना बेहत पसंद करता है करता है रमजान के दूर दूर जाते ही नजदीक आ रहा है इद का दिन और इद के दिन के लिए रमजान भर तयारियाद चलती रहती है इसी तरह पूरा मार्गिट सजा रहता है तो अभी आप ठीक मेरे पीछे देखी सकते हैं कि बाजारों में भीड है हर तरफ नहीं नहीं चीजो तो देखी नहीं चीजों से बाजार सजा हुआ है लोगों की महिलाओं की भीड उमर पड़ी है सिफो सिफ ये इद की रौनक है जो आपको अभी तस्वीरों के सहे दिखाई जा रही है ठीक मेरे पीछे आप देखी सकते हैं कि इफटार का वक्त है यहाँ पर काफी सारी चीजों की पकवान की शारे हैं पर चीजे मौझूद है यह तयारिया है इफटार की क्योंकि इफटार जो एक ऐसी चीज है यहाँ पर इफटार के वक्त एक से एक ने ने बढ़िया तरहा के आइटम समय खाने को मिलते हैं उसी के नजारे अभी आप तस्वीरों में देख सकते हैं इसके साथ ही इस बाजार में देखिए कि चारों तरफ भीर लगी हुई है यहाँ पर जैसे जैसे इफ़तार का वक्त होते जा रहा है वैसे वैसे लोगों की भीर मौजूद हो रही है जबरदस माहूल यहां पर बना हुआ है यहां कपड़ों की दुकानों में काफी भारी भीर आप भी देख सकते हैं क्योंकि एद की खरीदी रमजान में से शुरू हो चुकी है तो आईए यहां के लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कि कैसा रहा यह रमजान की इदी का परवर्द रमजान में अभी से कपड़ों की भीड लग चुकी है लोग खरीदने वाले आते रहे तो यहां के सानिय खरीदारों से पूछते हैं कि कैसा रहा रमजान में इस वार का इतिवार तो रमजान में किस तरह बहुत ज्यादा बीड़ा इस वार ऐसी भीड़ा हमने सब्सक्राइब करीबर काफी नजर आ रही है और लोग अभी से शॉपिंग में मश्गूल हो चुके हैं जी मतलब लॉपड़ॉन में ऐसा था सब धंदे पानी सब ऐसे हुए थे अभी अच्छा लग रहा है कि जैसा धंदा भी खुल गया गिरायक को भी अच्छा हो गया दुकान दारों को भी मितलब अच्छा हो गया तो आप मेरे सामने ठीक देखी सकते है कि इफ्तारी के लिए काफी सारी चीजे यहां पर मौझूद है और आम तोर पर ऐसी तिनों में भी चीजे बरी जाती है लेकिन इफ्तार के वक्त रोजे में इफ्तार के वक्त यह चीजे काफी खाय जाती है काफी लोग पसंद करते खाना तो अब हमारे साथ विक्रेदा मौझूद है उन से बात करते हैं और जानते है कि रम्जान के वक्त इन चीजों की मां कितनी बढ़ जाती है तो आप सब देखी रहे वा सामने सारी चीजे रमजान के लिए स्पेशल बनती है और सब अफ्तारी के पहले सब सारी चीजे पर्चेस करते हैं रमजान के वक्त क्या रोजाना ये चीजे खरीदने उतने ही लोग आ रहे हैं तकरीबन ईत तक लगाया जाता है अंदाज़ा की लोग आते हैं का रही ही लोग आप पूरे विद अपर विदर्ब से लोग आते हैं और फिर उनकी सहलियत के लिए चीज़ें प्रोवाइड करते हैं कोई ऐसी चीज मीठा खाना पसंद करते हैं चीज़े पसंदें जो इस्पेशल भुल्बुले के बहुत फेमस है सारी चीज जाती है जिसके नजारे जिसकी तस्वीर आप अभी अपनी स्क्रीन पर देखी शकते रमजान में इत के लिए कपड़े हो जवैलेरी हो महंधी हो कुई भी चीज हो मेकप का सामान हो इसके लिए महिलाओ की काफी भीर देखनी को मिलती है और उसी के चलते दुकाले ना काफी अच्छी तरह सजा दी जाती है जिसके तस्वीरे आप मेरे ठीक पिछे देख सकते हैं कि कि इतने खुपसरत खुपसरत तरंगोबरी चीजे यहाँ पर मौजूद है जिसे देख कर लोगों का ध् मौजूद आकरशन इसकी तरफ पहुचे और महिलाए आए जो कि महिलाए आते भी है तो आए यहाँ पर कुछ महिला कस्टमर से बात करते हैं और जानते हैं उनके बीच मौजूद इत का उत्साहा इस बार के इत के लिए क्या क्या तयारी की गई है इसके बारे में जानेगे हम खुद इहां पर एक विक्रेता से इत को तो अभी टाइम है 14 दिन बचे है आज की 16 रोजे हुए है तयारे का ऐसा है कि यहां से एक रोजे से ही मौमिनपुरे का जो इत बाजार बोलते है यह विदर्प का सबसे बड़ा मार्किट होता है इत बाजार को इत को लेके तो इ अभी 15 रोजे तक के सारी दुकान सज जाती है सारी दुकानों में माल अवेलेबल हो जाते है और उसके बाद में जो है 15 रोजे के बाद में अब यहां से यान गिरायकी शुरू हो जाएंगी यहां पर लेने वाले जो है वो पूरे विदर्प से जो है केस्टमर यहां पर आ तर्वास यह आनै हमारे गहर मुस्लिम में भी सारे लोग यहां पर आके अच्छे तरीके से पर्चेसिंग करते हैं मुमिनुपुरा में मुमिनुपुरा इद बाजार है जो यह तकरीबन समझ लो 30-35 सालों से इसी तरह चल रहा और बहुत अच्छे तरीके से यहीद बाजार वेलफेर टेर युन्यान उसका अद्धाक्स भी हूँ और मैं आपके चैनल के माद्यम से ये गुजारिष भी करता हो के मुम्मिनपुरा इद बजार में सबीका वैलकम है सबी आईए और सबी को रमजान मुबारक इद मुबारक इद सिफ महज एक धर्म के लिए नहीं, इद के लिए ना हर धर्म के लोगों के बीच काफी भारी उत्सा होता है जैसा कि बताया गया है कि महज नाधपुर के ही नहीं पूरे विधर्म के लोग इस मुमिल पुरा के इद बाजार में आते हैं और हर धर्म के लोग इस ईद को इस ईद के दिन खरीदारी करते हैं और मिल बाट कर ईद का ये प्यारा सात्योहार सेलिब्रेट करते हैं कपडे चूरी कंगान हर एक चीज महिलाओ को इद के दिन परफेक्ट चाहिए थी जैसे कि आप अभी मेरे बाज में देखी सकते हैं कि महिलाय चूरी आँ खरीद रही है इसका कलेक्शन कितना सुंदर है मतलब आखों में देखते ही नहीं समा रहा है तो यह कलेक्शन कब से आना शुरू होता है स्पेशली एद के लिए कब से लाया जाता है पहले शुरुबात के रमजान से यह सब जानते हैं हम इनके विक्रेता से कि यहां ते जिस लगए एक्षिल में आपस्ट रमजान से सर ऑफनिंग करें हम ने काफिती इन तीन मेन तीन देखोर, देखर करने करने अभी सिस्ट रेंच की सिस्टार्ट किए तтеने लिखेश के वान यह और साहब एक सबीकित हैं किहां आ इसमों यहाइब आपको साधी के हाब से रमजान सब्सक्राइब कभवार्य कर भी एक बहुत हमसे हाथ जिए को पिल्कुल है बिल्कुल जी जी लोगों का यहां पर ना शुरू हो चुका है यह भी मुक्तासर से शुरू हूँ है अभी 10 रम्दान से स्टार्ट हूँ तो यह दिन से उसारे लोग खरेदी करते हैं पर चीजिसिंग करते हैं अपने इसाप से जैसा बिए उनका बज़ेट रहता है तो य लोगों की भीर पूरे मार्केट में इतिनी लग चुकी है तो इतक तो क्या ही माखोल होगा तो इसी से आप अन्दाजा लगा लिए और देखते रहें ये BCN News खुबसूरत खुबसूरत एक से एक बहतरी इन चीजे यहाँ पर पूरे बाजार की रहुनके बढ़ा रही है तो इन चीजों को कब से लाया जा रहा है और कब तक लोग इने खरीदते रहेंगे इन सब बातों को जानते है तो आईए हिरा के विगरता उसे जानते है कि कब से ये पुरी दुकान इतने चीजों की रौनक से भर चुकी है और कब तक लोग यहाँ पर आ रहे है इसको तो अवाजाण हो गाय devenir और उनके लिए इसे के सबर्म है क्सित्सक्त और भी एस्पेशल है और भी वन fireworks वाले है अज पंदरा रमजान हो गया है लोगों के आवाजावी अज से बढ़ गई है बच्चों के एक्जाम की वजए से एड की खरीदारी पे ठोड़ा फरक था लेकिन अभ एक्जाम खतम होने की वजए से मार्केट में आज से आवाजा भी बहुत ज्यादा बढ़ गई है सारे कस्टमर का हम इस्तेकबाल करते है और अलहमदुलिल्ला इस रमजान सांती पुर्व जाए लोगों से इस्तेकबाल करते है और यहाँ जो है अलहमदुल्ला यह मार्केट जो है कस्टमर जो आ रहे है बहार से सारे हमारे लोग जो आ रहे है सारे मजब के जो लोग आ रहे है सबका इस्तेकबाल करते है आईए हमारे बारो महने की दुकान अलमदुल्ला सारे मजब के लोग आते है यहाँ पे और तूर उडिर्प के ओं है और दूर से आते हैं विदार्प के कौने-कौने से आते हैं घुさい क्लिए व्राथ aha नग्डधिया आजिला वंडारामरम अी वरत मेल अलhouse थियुक्तमेय S.रड अर और हमने यहां पर देखी रमजान ईद की तयारियों को साथ ही साथ हमने रमजान की रौनक भी इस रिपोर्ट में आपको दिखाई अभी भी आप मेरे पिछे देख सकते हैं इफ्तार का वक्त हो चुका है फिर भी पीछे लोगों की आवाजा ही शुरू है लोगों की खरीदा खाने पीने से लेकर कपड़ों तक की सारी खरीदारी यहां पर अभी चल रही है इफ्तार का वक्त हो चुका है असर की अजान हो चुकी है मगरिब की अजान से पहले इफ्तार किया जाएगा और रोजे को खोला जाएगा तो उसी तरहा रोजाना ये ऐसी ही इसी तरहा की त तब तक ये तयारिया चलेगी और एद तक यूँ ही रोजे रखे जाएगे तो हमने इस रिपोर्ट में आपको ग्राउंड रिपोर्ट दिखाया आपको रमजान की और आने वाली एद की रौनक बाकी अन्य खबरों के लिए देखते रहे ये BCN News केमरा मेर अजित कुवर के सा अक्सा वही दंसारी, BCN News, नापकोर